जांजगीर च्यापा के अकलत्रा के 72 साल के परश राम गोन ने मेराथन दौन में एक बार फिर परचम लहराया है और इस बाल कॉलकता में 60 वर्ष से अधिक उम्र की 10 किलो मिटर दौन में प्रथम इस्थान हासिल किया है कॉलकता में मेराथन जीतने के बाद अकलत्रा पहुचने पर इस्थानी लोगों ने परश राम गोन का स्वागत किया आपको बता दें 72 साल के परश राम गोन युवाओं के आदर्स हैं क्योंकि इस से पहले वे दिल्ली, इंदौर और रायपूर में आयोजित मेराथन में फिर भी परश राम गोन ने अपने होसले से वह कर दिखाया है जो युवा नहीं कर सकते हैं परश राम गोन कहते हैं कि जब तक सास चलेगी तब तक दोना नहीं छोडेंगे क्योंकि यह अब तक उनका जुनुन बन चुका है इस्थानी लोगों का कहना है कि परश राम गोन अकलत्रा और छेत्र के लोगों खास कर युवाओं के लिए बड़ी मिसाल है युवाओं को इनसे सीख मिलती है मतलब आरदस आरदस हजार के करीप नहीं हुआ आदमी दावक मतलब मोर उमर है जो 72 वर से की उमर है जी पहुत ही सुंदर बात है और प्रसराम गोर जी मेरे वाड के हैं और मेरे बड़ास नजदिक के हैं बड़े ही गौरों की बात है कि हमारे नगर के लिए हमारे जीले के लिए जो आज राश्ति इश्टर के मेरा थान में प्रथम इस्थान ला के निशित तोर पे हमारे अकलतरा को और हमारे जीले को गरवानमित किया हैं हम सभी नगरवाशी उनको बहुत-बहुत सुबकामने देते हैं पिछले बार भी इंग दौर से तिसरे इस्थान पर थे इस बार कलकत्ता में दोड़ कर प्रथम इस्थान लाए हैं और हमारी बहुत-बहुत सुबकामना हैं आज पुरे नगरवाशी भी हरसे हैं उनमें कि इस उम्र में 60 प्लस में दोड़ के और ये प्रिणा की बात है नहीं वाकों को लिए कि इस तरह के वो करके आज एक उधारन प्रस्तूत किये हैं तो हम बड़े ही अभी डीजे के साथ उनको रिल्वेश स्टेशन से उनके घर तक छोड़ने जा रहा हैं पूरे नगरवाश्यों के साथ अब कर दो आर्मी से आते हैं और वहापर स्वस्त पोना और एक्सक्राइज के बड़ी जी जी तरह पर के जो पहिया है परस राम गोड़ जी मैं जब भी वाड में जाता हूं मुझे ये सुबह के समय दोड़ते मिलते हैं मंदिर में आते हैं दोड़ते हुए आते हैं मंदिर से जब जाते हैं दोड़ते हुए जाते हैं तो अपने साथ साथ लोगों को प्रेणा देने के भी काम करते हैं इस तरीके से हमारे प्रस राम भीया जी है और बहुत ही हमारे लिए गौरों की बात है कि आज नगर में इस तरीके से दोंड के आके प्रत्थम इस्थान लाके हमारे नगर को गरवानमित के